अगर आपने Indonesian film series the Raid देखी है तो आपको पता होगा कि फिल्म एक मास्टरपीस है एक्शन जॉनरा में। इसकी जो एक्शन कोरियोग्राफी थी वो इतनी ब्रिलियंट थी कि अभी तक शायद ही कोई ऐसी फिल्म आई है जो इसके एक्शन कोरियोग्राफी को सरपास कर पाए। तो इसके जो लीड में थे वो थे iko uwais, जो कि Indonesian फिल्म इंडस्ट्री में मेरे फेवरेट एक्शन हीरो हैं। तो मैं इनकी आपको तीन movies बताऊंगा जो आपको देखनी चाहिए अगर आप एक एक्शन जॉनरा के फ़ैन हैं। ये movies मैंने कुछ साल पहले देखी थी, तो मैं इनका रिव्यू तो नहीं करूंगा क्योंकि मुझे उतना डिटेल में याद नहीं है movies, लेकिन मैं आपको रिकमेंड ज़रूर करूंगा। पहली मूवी है 2016 में आई हुई हेडशॉट। ये एक करेक्टर के अराउंड घूमती है जिससे कि बहुत बुरी तरह इंजर्ड किया गया था और उसके सर में चोट लगने की वजह से उसे अपने पास्ट का कुछ याद नहीं है और कुछ लोग उसे मारने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर आपको जानना है कि वो उसे चोट कैसे लगी और वो लोग कौन है और वो उनसे कैसे डील करता है, तो आपको ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए। हाँ, एक्शन के डिपार्टमेंट में आपको डिसअपॉइंट बिल्कुल नहीं करेगी। दूसरी जो मूवी है वो है The Night Comes for Us. इसके जो मेन लीड में वो iko uwais नहीं है, लेकिन वो इस मूवी की मेन करेक्टर में से एक हैं। तो ये मूवी एक करेक्टर के अराउंड घूमती है जिसका नाम है ईटो, जो कि एक ट्राइड का मेंबर था, लेकिन अब उसने ट्राइड से बगावत कर दी है क्योंकि वो एक छोटी बच्ची को नहीं मारना चाहता। लेकिन ट्राइड के वसूल कहते हैं कि उसे उस लड़की को मारना होगा। तो अब स्टोरी आगे कैसे बढ़ती है, ट्राइड उससे बदला लेता है और वो उनसे कैसे डील करता है, ये सब देखने के लिए आपको मूवी देखनी चाहिए। ये मूवी कुछ ज़्यादा ही वायलेंट और ब्रूटल है। अगर आपको गोरी, ब्लडी और action movies पसंद हैं तो आपको ये movies डेफिनेटली पसंद आएगी। इस movies में ड्रामा कम है, एक्शन ज़्यादा है। तो हाँ, अगर आप एक एक्शन जॉनरा के फ़ैन हो तो आपको ये ज़रूर चेकआउट करनी चाहिए। तीसरी मूवी है 2009 में आई हुई मेरेंटाओ। आ, मुझे नहीं पता इसको प्रोनाउंस भी कैसे करते हैं क्योंकि मैंने अभी तक ये मूवी देखी भी नहीं है। ये मेरी वॉच लिस्ट में है। आ, मैं इसको देखने का सोच रहा हूँ क्योंकि पहली बात तो इसमें iko uwais हैं और दूसरे जो इसके डायरेक्टर हैं वही डायरेक्टर हैं जिन्होंने the red जैसी फिल्म को डायरेक्ट किया है। तो हाँ, अगर आप चाहे तो इसे भी चेकआउट कर सकते हैं।